Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज मैं बनाने जा रही हूँ सूजी से suji ki barfi, जो कि बहुत ही स्पंजी और सॉफ्ट इतने बनते हैं, पूछो ही मत, खाओ बस मुंह में ऐसा लगता है घुल गया और बहुत ही डिलीशियस बनते हैं। तो चलिए देख लेते हैं, ज़्यादा बातें नहीं करते, कैसे बनाना है। तो यहाँ आप देख सकते हैं कितना देखने में अच्छा लग रहा है। तो हमें लेना है सबसे पहले 1 कप सूजी लेना है एक कटोरी में। यहाँ हमारा कढ़ाई गर्म हो चुका है, तो सबसे पहले हम घी डाल लेंगे। आप सूजी के अकॉर्डिंग डालें, मैं एक कटोरी सूजी में इतना घी मेरा पड्डा हमने डाला हुआ है, आप देख सकते हैं। तो आप सूजी के अकॉर्डिंग ही घी डालें और इसे अच्छी तरीके से हम भून लेंगे। जब तक ये गोल्डन ब्राउन कलर का ना हो जाए तब तक हम इसको धीमी आंच पे भूनते रहेंगे। हमें इसका ज़्यादा हाई फ्लेम पे नहीं भूनना है, नहीं तो जल जाएगा। और then इसी में हम चीनी भी ऐड कर देंगे। हमें ज़्यादा ताम झाम से नहीं, इतना ईजिली मैं फ्रेंड बता रही हूँ ना, आप बनाओगे एक बार तारीफ़ करोगे। तो ये क्या फिर क्या करना है, हमारा यहाँ भून चुका था तो हम यहाँ पानी डाल लेंगे और अच्छी तरीके से इसे चला लेंगे। आप देख सकते हो नहीं निकालना पड़ा नहीं कुछ भी। और चीनी भी डाल लिया, वो भी अच्छे तरीके से मेल्ट हो चुका था। और यहाँ पानी डाल के हमने अच्छे तरीके से इसे देख सकते हो आप, बहुत ही अच्छे तरीके से ये बन चुका है। और इसी में हम इलायची डाल देंगे। मैंने इलायची को पहले ही कूट लिया था और अच्छे तरीके से डाल के इसको मिक्स कर देंगे और 2 मिनट तक ऐसे चलाते रहेंगे। और जब तक ये चल रहा है हमें ये प्लेट लेंगे और प्लेट में थोड़ा सा हम घी लगा लेंगे और इसी में सारे हम जो भी था उसी को निकाल लेंगे प्लेट में। आप देख सकते हैं प्लेट में हमें थोड़ा सा घी लगा लेना है ताकि ये चिपके नहीं आपस में। और then हमें एक चम्मच की मदद से अच्छी तरीके से इसे फैला लेना है। आप देख सकते हो इसे अच्छे तरीके से फैला लेंगे हम। और इस फिर इसके ऊपर हम थोड़ा सा डेकोरेट कर देंगे। मैंने यहाँ नारियल को घिस के रखा हुआ है, पहले से ही ग्रेट किया हुआ है, आप देख सकते हैं। तो हमें नारियल को बहुत अच्छे तरीके से डाल लेना है, फैला लेना है। और हम इसी पे फिर डालेंगे, उम, कटा हुआ badam पिस्ता और अच्छे तरीके से डाल के आप देख सकते हैं इसे 10 मिनट तक रखते हैं आप ठंडा होने के लिए, बिल्कुल जम जाता है बहुत ही जल्दी। और ये लीजिए फिर हम कट कर लेंगे अच्छे तरीके से। कट करने के बाद अच्छे तरीके से बर्फ़ी की तरह बन जाते हैं। और इसे सर्व कीजिए, एंजॉय कीजिए। जब मेहमान आए घर पे इस तरह से एक बार मेरी रेसिपी ज़रूर ट्राई करना। और फ्रेंड रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि मेरी ऐसी ही वीडियो आती रहे तो आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। तो ये लीजिए आप खा खा कीजिए, पीजिए, एंजॉय करिए और फैमिली फ्रेंड को शेयर करें। और ये बहुत ही सच में फ्रेंड बहुत इतना अच्छे बने थे ना, सबने बहुत ही तारीफ़ किया था, यकीन मानो मैं ऐसे ही नहीं कह रही। तो एक बार मेरी रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करना।
इसे नारियल जो डाला हुआ है ना, बहुत उसमें तो देखने में बहुत ही अच्छा लग रहा है। डेकोरेशन इसका बहुत ही अच्छा लग रहा है, लाजवाब। और मेरे घर मेहमान आए थे तो मैंने ये बना के उन्हें सर्व किया। उन्होंने पूछा ये रेसिपी कैसे बनाया आपने, मैंने इस तरह से बताया। उन्होंने तो सूजी निकाल के पहले भून के निकालते, बट मैंने इस तरह से ट्राई किया। बिल्कुल यूनिक रेसिपी है, एक बार आप भी ट्राई करोगे ना तो आपको बहुत पसंद आएगा, आप बार बार बना के खाओगे फ्रेंड्स। और इतना सॉफ्ट बना था ना, आप देख सकते हैं चम्मच से, बहुत ही सॉफ्ट और स्पंजी टाइप का बना हुआ था। तो एक बार मेरी रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और कमेंट में अपना फीडबैक ज़रूर शेयर करें। वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच।